आज की वीडियो में मैं आपको 502 की factor tree बनाना सिखाऊँगा। factor tree बनाने से पहले आपको पता होना ज़रूरी है कि प्राइम नंबर क्या होते हैं। वह नंबर जो वन से डिवाइड हो या फिर खुद अपने आप से डिवाइड हो, क्या कहलाते हैं? प्राइम नंबर्स कहलाते हैं। एग्जाम्पल के लिए two three five seven and so on. ये कुछ आपके प्राइम नंबर्स हुए। इसके बाद इसमें आपको टेबल्स आना ज़रूरी है। फिर जिस तरह से ट्री की ब्रांचेज होती हैं, उसी तरह मैंने 502 की दो ब्रांचेस बनाई। लेफ़्ट साइड आपको हमेशा प्राइम नंबर मिलेगा, राइट साइड अगर प्राइम नंबर आ जाता है तो वहीं पे इसकी factor tree क्लोज हो जाएगी। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। Two into two fifty one, five hundred two हुआ और राइट साइड आपका प्राइम नंबर आ गया टू फिफ्टी वन, तो यहीं पे आपकी factor tree क्लोज हो गई। अब आपको चेक करना है कि आपकी factor tree सही है गलत। इसके लिए आपको लेफ़्ट टू राइट चलना होगा। लेफ़्ट टू राइट चलते टाइम आपको सभी के सभी नंबर प्राइम नंबर ही मिलेंगे। इन प्राइम नंबर्स को फिर आपस में मल्टीप्लाई किया जाता है। मल्टीप्लाई करने के बाद इसका रिजल्ट हमेशा वही होगा जिसकी आपको factor tree बनानी थी। Two into two fifty one five hundred two हुआ। इसका मतलब है कि आपकी factor tree एकदम सही है। And two and two fifty one five hundred two के प्राइम फैक्टर्स भी होंगे।